बच्चे हमारी बाहों में झूलते झूलते कब बड़े हो जाते हैं हमें खुद भी एहसास नहीं होता। लगता है अभी अभी तो तुम पैदा हुए थे नानी की गोद में। 2005 का वो दिन जिस दिन हर एक की खुशी का ठिकाना नहीं था, पर इतनी जल्दी तुम बड़े हो गए कि मुझे भी ख्याल नहीं रहा कि तुम इतने बड़े हो गए। आज कुछ पुरानी यादें निकाली, बहुत सारे एल्बम्स भरे पड़े थे तो कुछ यादें निकाली हैं और वही यादें लेके आई हूँ आपके साथ। छोटी छोटी खुशियाँ होती हैं जो हमारे जीने का मकसद बनती हैं और ये खुशियाँ बस इसी तरह से बढ़ती रहें, इसी उम्मीद के साथ आज तुमको ढेर सारी दुआएं देना चाहती हूँ। बस इसी तरह से हंसते रहो, खिलखिलाते रहो, जीवन में आगे बढ़ते रहो, एक नेक इंसान बनो। और बस क्या कहूँ, बाकी तो सारी दुआएं तुम्हारे साथ ही तो जुड़ी हैं, कहने की क्या ज़रूरत है। बस आज एक अपनी तरफ से छोटा सा तोहफ़ा देना चाहती थी, जो मैंने हर उस पल को कैद करने की कोशिश करी थी जो पीछे छूट गया। बहुत सारे कैमरे में कैद पड़े हैं ये पल। यहाँ पर नानी के साथ हन्नू हन्नू कर रहा हूँ, यहाँ पर मामी के साथ हन्नू हन्नू कर रहा हूँ, साथ में मेरी दीदी बैठी हुई है। तो कभी ननिहाल जाके एंजॉय किया, कभी मम्मी पापा के घर में एंजॉय किया। यहाँ पर थोड़ा सा झगड़ा करने की कोशिश कर रहा हूँ नौटी से। खूबसूरत से पल जो मैंने बड़े करीने से संभाल के रखे हुए। यहाँ पर थोड़ा सा फ़ोन में बात करना भी मैं सीख गया हूँ। यहाँ पर देखिए दीदी की मैंने फ़्रॉक पहन ली और बड़ा खुश हो रहा हूँ लड़की बन के। <laughs> तो बस यही दुआ करती हूँ कि बस इसी तरह से खुश रहो, हमेशा जीवन में आगे बढ़ते रहो। ये तस्वीरें भी मेरे मामा के सौजन्य से, मेरे मुंडन के जस्ट पहले मामा ने कई सारे क्लिक्स कराए थे कि बच्चे के बाल उतर जाएंगे तो बच्चा स्मार्ट नहीं लगेगा। <laughs> और ये कुछ क्लिक्स मेरे पहले जन्म दिवस के, मेरा पहला जन्म दिवस जहाँ पर सारे लोग बहुत खुश थे। 2006 का दिन था, पर मैं उदास था। उदास इसलिए था क्योंकि बहुत सारे लोग इकट्ठा हो गए थे और चूँकि मैं एक साल तक अकेला रहा था तो मुझे भीड़ भाड़ बिल्कुल भी पसंद नहीं थी, तो पूरा रोना धोना चालू था मेरा सुबह से शाम तक। पर चूँकि सब लोग आए थे जन्मदिवस मनाने तो किसी तरह बीच बीच में स्माइल मारी और कैमरा मैन ने किसी तरह बड़ी मुश्किल से कुछ मेरे स्माइल्स वाले पल कैद कर लिए कैमरे में। अब जब पुरानी तस्वीरें देखता हूँ तो पता चलता है कि हाँ, सब ने खूब सारा एंजॉय किया था, खूब सारा धमाल हुआ था मेरे पहले जन्म दिवस पर। मेरे लिए तो सब कुछ यादें ही हैं क्योंकि मैं तो इतना छोटा था कि मुझे कुछ भी याद नहीं है। ये मेरी दादी जो अब मेरे साथ नहीं है, पर उनको मैं बहुत मिस करता हूँ अभी भी।
चलिए भाई, पार्टी में सबने एंजॉय किया। और ये मेरी बड़ी मामी <laughs> काफ़ी सारे लोग आए थे, सबको दिखाना मुश्किल है, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। बर्थडे के बाद धीरे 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 बड़ा हो रहा हूँ और धीरे धीरे अपने आप में मस्त हो रहा हूँ। अकेले खेलना शुरू कर दिया है क्योंकि अब थोड़ा सा बड़ा हो रहा हूँ तो रोना धोना थोड़ा सा कम हो गया है। अब यहाँ पर स्कूल जाना भी सीख लिया है, स्कूल जाने लगा हूँ, बहुत सारा पढ़ाई का प्रेशर भी हो गया है, पर बीच बीच में टाइम निकाल के अपने सॉफ्ट टॉयज से खेल भी लेता हूँ। ये पूरी पलटन मेरे भाई बहनों की। <laughs> चलिए भाई, इसी तरह से बस कुछ एक पल मैं आप सभी के साथ मस्ती करने में तो मैं कभी पीछे था ही नहीं। जब जब मौका मिलता था ना, जी खोल के मस्ती करता था। अब थोड़ा सा स्कूल का भी प्रेशर था, पर स्कूल में भी हर उस जगह पार्टिसिपेट करता था जहाँ पर कुछ भी कार्यक्रम होता था। धीरे धीरे लाइफ आगे बढ़ रही थी, धीरे धीरे मैं बड़ा हो रहा था। कभी कन्हैया बन जाता था तो कभी राधा भी बन जाता था। कभी मेरी माँ मुझे चुन्नी मुन्नी सब कुछ पहना के राधा भी बना देती थी। लीजिए भाई, राधा रानी से मिल लीजिए, ये भी मैं ही हूँ। <laughs> जब जिस रूप में मेरी माँ ने मुझे उतार दिया, उस रूप में आ गया। छोटे छोटे से पल। कभी पापा के साथ दाढ़ी मूछ बढ़ाने का शौक़ था तो कभी-कभी मामा के हाथों देखिए कलाकारी कर दी जाती थी, मेरे नकली दाढ़ी मूछ बना दिए जाते थे, या फिर मम्मी कभी इस गेटअप में मुझे तैयार करती थी एक मारवाड़ी लुक में, राजस्थानी लुक। कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। कभी कुछ नहीं मिला तो ये टोकरी ही सर पे रख ली, और ये टोकरी मम्मी के गार्डन में आज भी जिंदा है। कुछ नहीं तो भैया गमले का हैट ही सही, थोड़ी सी मस्ती के पल अपनी दीदियों के साथ घूमते हुए। यही सब छोटे छोटे से पल जिनमें मैं खुद अपने आप को धीरे धीरे बड़ा होते देख सकता हूँ। चलिए भाई कुछ और देखते हैं। बुके काफ़ी हैवी है, थोड़ी सी मदद करिए ना। और यहाँ पर देखिए ऑफिस के सारे बच्चे मिल के पापा के लिए गिफ्ट लाए थे और वो गिफ्ट देने का मौका मुझे मिल गया, तो पापा को मैं बड़े मज़े से गिफ्ट दे रहा हूँ। यहाँ पर मैं अपने उस मामा के साथ जो आज मेरे साथ नहीं है, उनको भी मैं बहुत मिस करता हूँ। यहाँ पर कुछ और खूबसूरत से पल, यानी कि जब जहाँ पर जो मौका मिला हर मौके में अपने आप को उतार दिया। मेरी छतरी के नीचे किसको आना है जल्दी से बताइएगा। यहाँ पर भी कुछ वही मस्ती के पल।
पेड़ पे चढ़ा बैठा हूँ बड़े मज़े से। और यहाँ पर देखिए भाई, स्कूल में कोई प्रोग्राम था और मुझे राजा का किंग का रोल निभाना था, तो वो भी एक हसरत पूरी हो गई। और यहाँ पर बन गया मैं अपना राजा रजवाड़ा। <laughs> चलिए भाई, राजा जी तो पधार चुके हैं, अब आगे देखें क्या है। बस यहाँ पर भी वही अपने कुछ मस्ती भरे पल जो इधर-उधर मैंने घूमे थे। जब मैं छोटा था तो मैं शाहरुख खान का बहुत बड़ा फ़ैन था और मुंबई इसी उम्मीद में गया था कि शाहरुख खान से मिल पाऊँगा। घंटों उनके बंगले के बाहर खड़ा रहा, उनकी वैनिटी वैन खड़ी थी, वहाँ पर खड़े इंतज़ार करता रहा, पर मुलाकात नहीं हो पाई। कोई बात नहीं, वो तमन्ना यहाँ पर पूरी हो गई वैक्स म्यूज़ियम में, जहाँ पर मैंने खूब सारे क्लिक्स कराए। देखिए शाहरुख खान के बगल में शाहरुख खान की एक्टिंग करते हुए। तो कुछ तमन्नाएँ ऐसे पूरी हो गई। यहाँ पर अपने फेवरेट कैरेक्टर्स भी मिल गए, डोरेमोन की जैसी स्टाइल बनाते हुए। चलिए भैया, खूब इंजॉय किया, खूब सारे क्लिक्स किए और लगे हाथ थोड़े से चौके छक्के भी लगा ही लेता हूँ। घूमना फिरना तो बहुत हो गया, अब थोड़ी सी थकान हो गई है तो अब जाऊँगा आराम करने। यहाँ पर कुछ और बड़ा हो गया हूँ, कुछ बच्चों के साथ मस्ती करने लगा हूँ, हमारे अद्दू भैया के साथ मस्ती करते हुए, है ना। थोड़ा सा कभी कभी फैमिली के साथ भी बाहर निकलता हूँ तो वहाँ पर भी एंजॉय कर लेता हूँ। सब छोटे-छोटे पल हैं जो कभी दोस्तों के साथ एंजॉय किए, कभी फैमिली के साथ एंजॉय किए, और वो सारी यादें मेरी माँ ने संजो के रख ली मेरे लिए। वैसे पार्टियों में जाना मुझे कतई पसंद नहीं होता है, क्योंकि मुझे कपड़े पहनना सबसे बड़ा मुश्किल काम लगता है, क्योंकि हमेशा मैं लोअर और शर्ट में ही रहना पसंद करता हूँ। बाहर जाऊँगा तो कपड़े पहनने पड़ेंगे, पर अब थोड़ा सा बड़ा हो गया हूँ, थोड़ा सा समझने लगा हूँ, तो कभी कभार पार्टियों में चला जाता हूँ। वैसे तो अपने भाई बहनों के साथ मैं बहुत खुश रहता हूँ, बाहर की पार्टियों में जाना मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो थोड़ी सी मस्ती भाई बहनों के साथ, थोड़ी सी घर वालों के साथ, थोड़ी परिवार वालों के साथ। और अब तो मैं मम्मी से इतना बड़ा हो गया हूँ कि मम्मी को गोद में उठा लेता हूँ, और इतना बड़ा हो गया हूँ कि अब कैमरे के सामने चेहरा दिखाने से भी कतराता हूँ। खुश रहो बच्चे, हमेशा ऐसे ही फलो फूलो, खूब हंसो, खूब मुस्कुराओ, जीवन में खूब आगे बढ़ो। और अंत में इस जन्म दिवस पर तुम्हारी मम्मी की तरफ से छोटा सा तोहफा तुम्हें ढेर सारी खुशियाँ दे। जन्म दिवस की एक बार फिर से ढेरों ढेर बधाइयाँ।